Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2022 में। Miscellaneous current affairs revision का ये हमारा पहला लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम सितंबर महीने के Miscellaneous Current Affairs को रिवाइज करेंगे।
इस सेशन का first important article
hospital management information system के बारे में है। इंडियन रेलवे ने अभी इसे रोल आउट किया है 156 हेल्थ फैसिलिटीज के लिए इंडियन रेलवेज में, पूरे देश में। ये इंडियन रेलवेज का इनिशिएटिव है। यहाँ पर ये एक सिंगल आर्किटेक्चर क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि जो भी रेलवे हॉस्पिटल्स हैं वो बढ़िया से काम करें, फास्टर, सीमलेस और हैसल फ्री। इसे रेल टेल इंप्लीमेंट कर रहा है। एक मिनी रत्ना पीएसयू है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे का। इसके अलावा सीडैक भी शामिल है, centre for development of advance computing. ये ministry of electronics and information tech के तहत काम करता है। फीचर्स ये हैं कि ये सभी प्रकार के क्लिनिकल केयर जैसे लैब, फार्मेसीज और हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन को कवर करता है। एक ऐप भी है जो पेशेंट का सारा रिकॉर्ड रखेगा और पेशेंट उसे किसी भी समय चेक भी कर सकता है। ये जो पूरा इंफॉर्मेशन सिस्टम है ये tele consultation, lab report access, medicine कौन सी किसको डिस्बर्स की गई, सारी जानकारी दे देगा। ये नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन जो प्रोग्राम है उसके साथ भी इंटीग्रेट किया गया है। ये programme ministry of health and family welfare का है। Okay. हमारा next article world university ranking 2022 के बारे में है। द यानी कि द टाइम्स हायर एजुकेशन ने हाल ही में इस रैंकिंग को रिलीज किया है। इसमें चार मेन फोकस एरिया होता है, टीचिंग, रिसर्च, नॉलेज ट्रांसफर और इंटरनेशनल आउटलुक। इसी के बेसिस पे रैंकिंग दी जाती है। ये रैंकिंग 2004 से ही दी जाती रही है। दुनिया की 1000 टॉप यूनिवर्सिटीज में 35 इंडिया की भी हैं। इंडिया का इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस सबसे टॉप पर रहा, आईआईटी रोपर उसके बाद और JSS academy of higher education research उसके बाद। हालांकि ग्लोबल रैंकिंग की बात करें तो टॉप पे अगेन लगातार छठे साल ऑक्सफोर्ड रहा। और एशिया की बात करें तो शिंगुआ यूनिवर्सिटी जो चाइना की है वो पहली एशियन यूनिवर्सिटी बनी जिसने टॉप 20 में जगह बनाई। आर्टिकल ग्राउंड वाटर कंजर्वेशन के बारे में है। इंडिया ग्राउंड वाटर के ऊपर बहुत ही ज़्यादा डिपेंडेंट है इरिगेशन की नीड को पूरा करने के लिए। हम हर साल ग्लोबल वॉल्यूम जो ग्राउंड वाटर का है उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा पंप करके बाहर निकालते हैं ताकि इंडिया में फूड प्रोडक्शन को बेहतर किया जा सके। इसके लिए कई सारे इरिगेशन वेल्स खोदे जाते हैं। इंडिया में 70% फूड प्रोडक्शन को सपोर्ट करने के लिए ज़रूरी है। तो ये पूरा मुद्दा कॉन्टेक्स्ट के फॉर्म में हमारे सामने आया था। देखिए, इंडिया की जो ओवर डिपेंडेंस है ग्राउंड वाटर के ऊपर, इसकी वजह से इंडिया की multiple cities ground water crisis face कर रही हैं। यूनेस्को की वर्ल्ड वाटर डेवलपमेंट रिपोर्ट जो 2018 में पब्लिश की गई थी, उसने ये कहा था कि इंडिया पूरी दुनिया में सबसे बड़ा एक्सट्रैक्टर है ग्राउंड वाटर का। ग्राउंड वाटर किसी भी रूप में जो इंडिया का नेशनल ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है उसमें कभी भी मेजर नहीं किया गया है। उसकी क्या वैल्यू है, वो कितना ज़्यादा डिप्लीट हो रहा है। सेंट्रल ग्राउंड वाटर बोर्ड जो मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के तहत काम करता है, उसके एक डेटा के अकॉर्डिंग 230 बिलियन मीटर क्यूब जो ग्राउंड वाटर है वो हर साल निकाला जाता है इंडिया में इरिगेशन एग्रीकल्चरल पर्पज से फुलफिल करने के लिए। और भारत का बहुत सारा ऐसा हिस्सा है जो रैपिड डिप्लेशन फेस कर रहा है। गवर्नमेंट के कौन से इनिशिएटिव हैं जो ग्राउंड वाटर कंजर्वेशन के लिए काम करते हैं? एक तो है अटल भूजल योजना और दूसरा है national aquifer mapping and management programme. आप इनके नाम जानते रहिए। हमारा next article common service centre के बारे में है। अभी हाल ही में न्यूज़ में आया है कि कॉमन सर्विस सेंटर्स को अप्रूवल दे दिया गया है कि वो मैनेज भी कर सकते हैं और ऑपरेट भी कर सकते हैं। वो एक पासपोर्ट सेवा केंद्र कियोस्क की तरह काम कर सकते हैं। कियोस्क एक छोटी दुकान या स्टॉल होती है रूरल एरिया में जो आपको कई तरीके की सर्विसेज प्रोवाइड करवाती है। तो कॉमन सर्विस सेंटर भी एक कियोस्क की तरह ही काम करते हैं। ये जो इनिशिएटिव है common service centre ministry of electronics and IT के तहत काम करता है, यानी कि मैती। कॉमन सर्विस सेंटर एक स्ट्रेटेजिक मूव रहा था नेशनल ई गवर्नेंस प्लान के तहत। इसे मई 2006 में अप्रूव किया गया था। इसका उद्देश्य ये था कि हम लोगों को जो ई गवर्नेंस की सर्विसेज हैं उनको उनसे जोड़ दें। नेशनल कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के तहत जो सरकार की कमिटमेंट थी उसे ही पूरा करने के लिए कॉमन सर्विस सेंटर यानी कि सीएससी की शुरुआत की गई थी। कॉमन सर्विस सेंटर जैसे इंडिया में डिजिटलाइजेशन काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है तो उसमें भी कंट्रीब्यूशन अपना प्ले कर रहा है। तो ये इंडिया में डिजिटल इंडिया प्रोग्राम को कैसे असिस्ट कर रहा है? एक तो जो डिजिटल इंफ्रा है ये उसे सभी लोगों तक पहुंचा रहा है, एवरी सिटीजन तक। गवर्नेंस और सर्विसेज की जो डिमांड है उसे रूरल एरिया में पूरा करता है और लोगों का डिजिटल एम्पावरमेंट भी करता है। लोग डिजिटल सर्विसेज एक्सेस कर पाते हैं through these common service centre. यहाँ पे आप जाके कोई फॉर्म भर सकते हैं जो गवर्नमेंट सर्विसेज से एसोसिएटेड हो, या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक मीन्स का, इंटरनेट मीन्स का काम करवा सकते हैं। हमारा next article dugong conservation reserve के बारे में है। तमिलनाडु की सरकार ने अभी हाल ही में इंडिया के पहले कंजर्वेशन रिजर्व को तैयार किया है डुगोंग के लिए पाक बे में। इसके पहले कि हम आगे बढ़ें, आप पाक बे की लोकेशन देखिए। ये है इंडिया और ये है श्रीलंका। इसके सेंटर में यहाँ पर आपको मिलता है पाक बे, और ये जो पूरा एरिया है ये पाक स्ट्रेट का है, ये है गल्फ ऑफ मन्नार। ठीक है, तो ये तो लोकेशन आपने देख ली। अब बात करते हैं डुगोंग के बारे में। ये एक हर्बीवोर्स मैमल है, यानी कि शाकाहारी होता है। ये समूह में रहते हैं, ग्रुप्स में, ग्रेजिंग करते हैं सी ग्रास के ऊपर। समंदर में जो घास उगी रहती है उसे ही खाते हैं और सरफेस पर आते हैं सांस लेने के लिए।
India में आपको डुगोंग गल्फ ऑफ मन्नार में दिखेंगे, गल्फ ऑफ कच्छ में, पाक बे में, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में। दुनिया में डुगोंग सबसे ज़्यादा कहाँ पाए जाते हैं? अगर ये सवाल आपसे पूछा जाए तो आपका जवाब होना चाहिए ऑस्ट्रेलिया। और अगर आपसे पूछा जाए कारण, तो कारण होगा कोरल रीफ, जो उनके लिए एक अच्छा फीडिंग ग्राउंड तैयार करता है। कंजर्वेशन स्टेटस की भी यहाँ पे बात कर ही लेते हैं। आईयूसीएन के रेड लिस्ट में डुगोंग को वल्नरेबल डिक्लेयर किया गया है। साइट्स के अपेंडिक्स वन में है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के, के शेड्यूल वन में है ये।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल टॉक्सिक थ्री ओज के बारे में है। समझेंगे ये क्या है। कॉन्टेक्स्ट ये है कि एनवायरमेंटल ग्रुप्स का एक कोलेशन, कम्युनिटी लीडर्स और एकेडमिक्स के साथ साथ बिजनेसेस जो यूएसए से बिलोंग करते हैं, उन्होंने अभी हाल ही में एक पिटीशन फाइल की है। वो चाहते हैं उन सभी सनस्क्रीन प्रोडक्ट्स को खत्म कर दिया जाए, रोक लगा दी जाए जिनके अंदर होता है टॉक्सिक थ्री ओ। अब यहां पे थ्री ओ एक्चुअली में तीन केमिकल्स को इंडिकेट करता है जिनके नाम ओ से शुरू होते हैं। इनमें पहला है ऑक्सीबेंजोन, दूसरा है ऑक्टीनॉक्सेट और तीसरा है ऑक्टोक्राइलिन। तो जो सनस्क्रीन्स इस्तेमाल किए जाते हैं उनमें ये तीन केमिकल्स ऐसे पाए जाते हैं जो बहुत ही नुकसानदेह होते हैं। ये एक्टिव इंग्रेडिएंट्स हैं। ज्यादातर सनस्क्रीन्स में ये पाए जाते हैं, मतलब सीधे सीधे कहूं तो टू थर्ड सनस्क्रीन्स में ये काफी नुकसानदेह होते हैं हमारी खुद की हेल्थ के लिए, मरीन लाइफ के लिए भी और कोरल रीफ्स के लिए भी। ये कैसे नुकसानदेह होते हैं आप समझ सकते हैं। जैसे जो ऑक्टोक्राइलिन है जो सन प्रोटेक्शन प्रोडक्ट्स में इस्तेमाल किया जा रहा है, ये जब डिग्रेड होता है तो बेंजोफेनोन में कन्वर्ट हो जाता है। ये हमारे हार्मोन्स में इंटरफेयर करता है और रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को भी नुकसान पहुंचाता है। ये ह्यूमन सेल को डैमेज करने की क्षमता रखता है। ये डैमेज कैंसर कॉज कर सकता है और हार्मोन्स को डिस्टर्ब कर सकता है। आप समझ सकते हैं कि ये कितने खतरनाक केमिकल्स हैं। फर्दर, जब हम सनस्क्रीन को अपनी बॉडी से वॉश कर देते हैं, धो देते हैं, तो वो गंदे पानी के साथ वेरियस वाटर बॉडीज में मिल जाता है। अल्टीमेटली पानी समंदर में चला जाता है। वो कोरल रीफ को भी बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं और मरीन लाइफ को भी। अगर ये इंसानों के सेल को डैमेज कर रहा है तो जो मरीन एनिमल्स हैं उनके सेल को भी डैमेज करेगा। कोरल रीफ में ये ज़ॉम्बी कोरल क्रिएट कर देते हैं और कोरल ब्लीचिंग भी करते हैं। ज़ॉम्बी कोरल का मतलब यहाँ पर यह है कि वो कोरल्स हेल्दी तो होते हैं लेकिन रिप्रोड्यूस नहीं कर पाते। मतलब वो खत्म होंगे तो उसके बाद वो पूरा एरिया एकदम बैरन होने लगेगा और जो कोरल के ऊपर एल्गीज होते हैं वो ब्लीच करने लग जाते हैं। तो काफी नुकसान होता है, इसलिए इन्हें एलिमिनेट करने की बात चल रही है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल एक रिपोर्ट के बारे में है जो इंडिया की अर्बन प्लानिंग कैपेसिटी में रिफॉर्म्स की बात करता है। इस रिपोर्ट को लॉन्च किया गया है नीति आयोग के द्वारा। इसका देखिए, एक्चुअली में इसे एक एडवाइजरी कमेटी ने प्रिपेयर किया, जिसे हेड किया गया था नीति आयोग के वाइस चेयरमैन के द्वारा। इस रिपोर्ट का पर्पस ये था कि इंडिया में जो अर्बन प्लानिंग है उसकी एजुकेशन सिस्टम को बेहतर किया जाए।
इसमें समझा ये जाता है कि हम ये कोशिश करते हैं कि हमारे देश में अर्बन प्लानर्स कैसे हैं, उनकी अवेलेबिलिटी क्या है, डिमांड क्या है, सप्लाई क्या है, इन सब चीज़ों को यहाँ पे इवेलुएट किया जाता है। रिकमेंडेशन में ये आया कि हम अपनी अर्बन प्लानिंग को बेहतर करें। अब अर्बन प्लानिंग में आता क्या है, ये सब्जेक्टिव है ना। इसमें देखिए ये होता है कि हम अपनी सिटीज़ को हेल्दी कैसे रख सकते हैं, उसकी प्लानिंग। हमारे पास जो अर्बन लैंड है, शहरों में जो ज़मीन है, हम उसका ऑप्टिमम यूज़ कैसे कर सकते हैं और ह्यूमन रिसोर्स कैपेसिटी को कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं। रिकमेंडेशन में ये भी कहा गया कि हम अर्बन गवर्नेंस को बेहतर करें, लोकल लीडरशिप को और स्ट्रॉन्ग करें, प्राइवेट सेक्टर का क्या रोल हो सकता है उसे इन्हेंस करें पूरे अर्बन प्लानिंग के एजुकेशन सिस्टम में। Article maintenance and welfare of parents and senior citizens act 2007 के बारे में है। ये कानून हाल फिलहाल में न्यूज़ में आया है। कॉन्टेक्स्ट क्या है? बॉम्बे के हाई कोर्ट ने एक व्यक्ति को ऑर्डर दिया कि वो अपनी फैमिली के साथ अपने माता-पिता का फ्लैट छोड़ दे। वो पिछले 10 दिनों से उन्हें हैरस कर रहा था और ये कंप्लेन कोर्ट के पास गई थी। अगर वो व्यक्ति अपने माता-पिता का घर नहीं छोड़ता है तो पुलिस फोर्सिबली उस मकान को खाली करवाएगी। तो ऐसे जो जजमेंट है वो डिटर करते हैं ऐसे लोगों को जो अपने एल्डरली पेरेंट्स को हैरस करते हैं, परेशान करते हैं या उनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं करते हैं। मामला यही है कि एक लास्ट रिजॉर्ट के तौर पे पेरेंट्स ने कोर्ट से गुहार लगाई थी कि वो maintenance and welfare of parents and senior citizens act 2007 का इस्तेमाल करें और इसी कानून के तहत ये ऑर्डर दिया भी गया। देखिए, स्पेशल ट्रिब्यूनल्स बनाए जाते हैं इस एक्ट के तहत ताकि पेरेंट्स को रिलीफ ग्रांट किया जा सके अगर उनके बेटे या फैमिली के द्वारा, जो बेटे की फैमिली है उसके द्वारा उन्हें हैरस किया जा रहा है। इसी संबंध में वो हाई कोर्ट तक पहुंचे थे। अगर हम इस एक्ट की बात करें तो इसमें कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रावधान है। जैसे पहला प्रावधान तो ये है कि ये लीगली ऑब्लाइज करता है जो एडल्ट चिल्ड्रन हैं उनको और उनके हेयर्स को, मतलब ग्रैंडसन को भी, कि वो जो पेरेंट्स हैं, जो एल्डरली पीपल हैं, उनको मंथली अलाउंस दें, वो एक बेसिक खर्च के लिए जो ज़रूरी होता है किसी भी व्यक्ति की आजीविका के लिए। दूसरा ये कि अगर कोई क्लेम उन्हें कोर्ट से मिला है तो उसे इनएक्सपेंसिव और स्पीडी तरीके से सीनियर सिटीजन्स तक पहुंचाया जाए, जो मंथली मेंटेनेंस के फॉर्म में हो सकता है। इस कानून के अनुसार जो पेरेंट्स हैं वो बायोलॉजिकल भी हो सकते हैं, अडॉप्टिव भी हो सकते हैं, इवन स्टेप पेरेंट्स को भी यहाँ पे कवर किया गया है। इस कानून के अंतर्गत जो एल्डरली पर्सन्स हैं उनकी लाइफ और प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करने के प्रावधान किए गए हैं। You can understand कि हाँ, सीनियर सिटीजन्स को प्रॉब्लम ना हो, इस संबंध में 2007 में काफ़ी इफेक्टिव कानून ये लाया गया था। इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन 19 है। अक्सर इस बात को लेकर सवाल खड़े होते हैं कि क्या स्टेट गवर्नमेंट के लिए ये ऑब्लिगेटरी है कि वो ओल्ड एज होम्स बनाएं। तो बिल्कुल ये जो कानून है maintenance and welfare of parents and citizens senior citizens act 2007, ये स्टेट गवर्नमेंट को ऑब्लाइज करता है कि वो स्टैब्लिश करें और मेंटेन करें उतने नंबर में old age homes accessible places पे जितना ज़रूरी है। धीमे धीमे ये काम करें। 2007 में ऐसा कानून में कहा गया था। उस समय ये कहा गया था कि कम से कम एक डिस्ट्रिक्ट में एक ओल्ड एज होम तो ज़रूर से होना चाहिए। स्टेट गवर्नमेंट समय समय पर इन ओल्ड एज होम्स के मैनेजमेंट को लेकर स्कीम भी तैयार कर सकती है। तो उम्मीद है आप इस कानून के बारे में अच्छे से समझ गए। हमारा next article euro green bond के बारे में है। पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन ने अभी 300 मिलियन यूरो के seven year euro green bonds issue किए हैं। ये पहली बार है कि भारत में euro denominated green bonds issue किए गए हैं और 2017 के बाद यूरो बॉन्ड का ये पहला टाइप है। मतलब ग्रीन बॉन्ड तो अलग हो जाता है, ग्रीन बॉन्ड का मतलब अभी आप समझेंगे। यूरो में भी 2017 के बाद ये पहली बार बॉन्ड जारी किया गया है, लगभग चार साल बाद, you can say साढ़े तीन साल बाद, और ग्रीन बॉन्ड तो फॉर द फर्स्ट टाइम हुआ है। अब देखिए जो इशुएंस है यूरो ग्रीन बॉन्ड का, इसे काफी बूस्ट मिला, लोग काफी अट्रैक्ट हुए इस बॉन्ड को लेकर एशिया यूरोप दोनों ही जगहों पर, और ये बॉन्ड्स 2.65 टाइम्स ओवर सब्सक्राइब हुए। लोग काफी ईगर थे यूरो डिनोमिनेटेड बॉन्ड में अपना पैसा लगाने को लेकर। देखिए ग्रीन बॉन्ड जो है वो बाकी बॉन्ड्स की तरह ही होता है, ऐसा नहीं कुछ बहुत स्पेशल होता है, बहुत खास होता है। काइंड ऑफ डेट इंस्ट्रूमेंट है, मतलब इसे जारी करके पैसे इकट्ठा किए जाते हैं किसी भी इन्वेस्टर से। हालांकि ग्रीन बॉन्ड नॉर्मल बॉन्ड से इस लिहाज से अलग हो जाता है कि इससे जो पैसे इकट्ठा किए जाएंगे उन्हें केवल ग्रीन प्रोजेक्ट्स को ही फाइनेंस किया जाएगा, इस्तेमाल किया जाएगा। ग्रीन प्रोजेक्ट का मतलब ऐसा जो कि रिन्यूएबल एनर्जी के फील्ड में हो या एनवायरमेंट फ्रेंडली हो। ग्रीन बॉन्ड ज़्यादा सब्सक्राइब हो, इसके लिए समटाइम टैक्स इंसेंटिव्स दिए जाते हैं, टैक्स एग्जेम्पशंस दिए जाते हैं और टैक्स क्रेडिट्स भी दिए जाते हैं ताकि इन्वेस्टर्स अट्रैक्ट हों। ग्रीन बॉन्ड जारी करने का सबसे बड़ा इशूअर देखिए, जारी करने वाली एंटिटी वर्ल्ड बैंक ही है। ये अभी तक 164 ऐसे ग्रीन बॉन्ड जारी कर चुकी है 2008 से, जिनकी वर्थ कंबाइंडली अप्रॉक्सीमेट 14.4 बिलियन डॉलर के अप्रॉक्स होगी। तो आपने ग्रीन बॉन्ड का ये पूरा टॉपिक समझा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल ऑकुस अलायंस के बारे में है। अभी हाल ही में यूएसए, यूके और ऑस्ट्रेलिया ने अनाउंस किया है एक ट्राइलैटरल सिक्योरिटी पार्टनरशिप जो कि इंडो पैसिफिक रीजन के लिए होगा। इंडो पैसिफिक रीजन जिसमें इंडिया अपनी जो रीच है उसे बेहतर कर रहा है, नाम दिया गया है ऑकुस। ये इन्हीं तीनों देशों का शॉर्ट फॉर्म है। If you could see, A for Australia, UK is UK and US is US. तो यही तीन देश हैं, यूएस, यूके और ऑस्ट्रेलिया। ये एक हिस्टोरिक सिक्योरिटी पैक्ट है एशिया पैसिफिक रीजन को अगर आप संज्ञान में लेते हो।
मेन ऑब्जेक्टिव इसका यही है, it is a kind of effort कि चाइना को काउंटर किया जाए, बिकॉज चाइना इस रीजन में बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल हो रहा है। तो ये तीनों देश एक साथ आ रहे हैं उसे काउंटर करने के लिए। ऑकस डिफेंस सिक्योरिटी के संबंध में जो वेरियस एस्पेक्ट्स हैं उनको कवर करेगा, like science, supply chain, industrial basis, technology, इन सभी चीज़ों को ऑकस के इस पूरे एरेना में कवर करने की कोशिश की जाएगी। सिग्निफिकेंस क्या है? देखिए, इसका एक जो बढ़िया सा टारगेट है, चाइना को काउंटर करना है, दैट्स ओके, लेकिन चाइना को काउंटर करने के लिए ऑकस में ऑस्ट्रेलिया को एम्पावर करने का प्लान है। मतलब हम ऑस्ट्रेलिया को इतना ताकतवर बनाएं कि वो इस पूरे रीजन में चाइना को काउंटर कर सके। इसके लिए प्लान ये है कि यूएस और यूके मिलकर ऑस्ट्रेलिया को न्यूक्लियर पावर सबमरीन्स प्रोवाइड करवाएंगे। इसमें और वेरियस सेक्टर्स में इंगेजमेंट की भी बात की गई है, जैसे artificial intelligence, quantum technology, cyber capability और जो वेरियस अंडर सी कैपेबिलिटीज किसी भी कंट्री के पास होने चाहिए for being a good naval power, वो सब ऑस्ट्रेलिया को प्रोवाइड करवाए जाएंगे। इससे देखिए क्वाड में चार देश हैं, इंडिया, जापान, यूएस और ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया मिलिटरली काफी पीछे है। अगर हम ऑस्ट्रेलिया को एम्पावर करते हैं तो क्वाड में उनका रोल भी काफी स्ट्रांग होगा। जैसे कि हम बार बार कर रहे हैं, कह रहे हैं कि it is to counter China, तो चाइना का इस पर क्या रिस्पॉन्स रहा है? चाइना ने इस पूरे एग्रीमेंट को फुल्ली कंडेम किया और कहा कि ये एक्सट्रीमली इरिस्पॉन्सिबल स्टेप है। चाइना ने कुछ कंसर्न भी रेस किए ऑकुस अलायंस को लेकर। उन्होंने कहा कि ये अलायंस इस रीजन में पीस और स्टेबिलिटी को अंडरमाइन करेगा और आर्म रेस को इंटेंसिफाई करेगा। वैसे ये वो देश कह रहा है जो खुद इस रीजन में पीस और स्टेबिलिटी के लिए सबसे बड़ा खतरा है। यहां पर देखिए वो ये भी कहता है कि इससे कोल्ड वॉर की मेंटेलिटी बढ़ेगी और आइडियोलॉजिकल प्रिजुडाइज क्रिएट होगा। खैर चाइना भी अपने कंसर्न ऑब्वियसली रेज करेगा। अब मुद्दा यह है कि इस पूरे ऑकुस अलायंस में एक बात पर बहुत ज्यादा जोर दिया जा रहा है कि ऑस्ट्रेलिया को न्यूक्लियर पावर सबमरीन्स दी जाएंगी। क्यों न्यूक्लियर पावर सबमरीन्स पर इतना फोकस क्यों है? इसका फोकस इसलिए है बिकॉज ऑस्ट्रेलिया को यहां पर एक स्ट्रॉन्ग नेवल पावर बनाने का प्लान है और न्यूक्लियर पावर सबमरीन्स उसमें एक की रोल प्ले कर सकती हैं। न्यूक्लियर पावर सबमरीन्स काफी तेज होती हैं, काफी मजबूत होती हैं और कन्वेंशनली पावर्ड फ्लीट की तुलना में इन्हें डिटेक्ट करना काफी मुश्किल होता है। ये महीनों तक समंदर के अंदर डूबी रह सकती हैं, मिसाइल्स को ज्यादा दूरी तक शूट कर सकती हैं और ज्यादा मिसाइल्स कैरी कर सकती हैं। मतलब कुल मिला के ये काफी पावरफुल होती हैं। ऑस्ट्रेलिया अगर इतना एम्पावर्ड होता है तो इस पूरे रीजन में यूएस के इन्फ्लुएंस को मेंटेन करने में एक बढ़िया रोल प्ले कर सकता है। ध्यान दीजिएगा कि पिछले 50 सालों के बाद पहली बार ऐसा है कि यूएस अपनी सबमरीन टेक्नोलॉजी किसी कंट्री के साथ शेयर करने वाला है, दैट इज ऑस्ट्रेलिया। इसके पहले जो उन्होंने अपनी टेक्नोलॉजी शेयर की थी that was with UK. UK के अलावा उन्होंने शेयर नहीं की पिछले 50 सालों में टेक्नोलॉजी किसी के साथ। ऑस्ट्रेलिया को अगर ये न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन्स मिलती हैं तो ऑस्ट्रेलिया दुनिया का सातवां ऐसा देश बन जाएगा जिसके पास इस प्रकार की सबमरीन्स होंगी after US, UK, France, China, India और रशिया।
न्यूक्लियर पावर सबमरीन का मतलब न्यूक्लियर बॉम्ब नहीं होता, ये केवल न्यूक्लियर पावर से ऑपरेट की जाती है। और इसके बाद ऑस्ट्रेलिया ने ये भी रीअफर्म किया है कि उनके पास न्यूक्लियर पावर सबमरीन आ जाएगी। इसका मतलब ये नहीं कि वो न्यूक्लियर वेपन ऑब्टेन करने की कोशिश करेंगे, वो ऐसा प्रयास बिल्कुल नहीं करेंगे, ये उन्होंने बार बार दोहराया है। हमारा next article collective security treaty organisation CSTO के बारे में है। रशियन लेड ये सिक्योरिटी ब्लॉक एक बहुत बड़ी मिलिट्री ड्रिल कंडक्ट करने जा रहा है तजाकिस्तान में। इसके पहले कि हम आगे बढ़ें, आप तजाकिस्तान की लोकेशन देखिए। ये है तजाकिस्तान, जो कि एक सेंट्रल एशियन कंट्री है, पहले यूएसएसआर का पार्ट हुआ करती थी। यहाँ पर है उज्बेकिस्तान, ये है किर्गिस्तान, यहाँ कजाकिस्तान है, ये है चाइना, ये इंडिया है, यहाँ पर अफगानिस्तान है, इसका बॉर्डर यहाँ से यहाँ पर इंडिया से टच करता है, ये तुर्कमेनिस्तान है। तो ये आसपास के पड़ोसी देश आपने देखे। अब मामला देखिए, या ये सीएसटीओ है क्या? ये एक इंटर गवर्नमेंटल मिलिट्री अलायंस है। इसे नाटो की तर्ज पे ही बनाया गया था, हालांकि काफी बाद में बनाया गया था। 15 मई उन्नीस सौ बानवे में इसे साइन किया गया। उन्नीस सौ बानवे में जो सोवियत यूनियन का पहले हिस्सा हुआ करते थे छह देश, वो एक साथ आए। रशिया तो ऑब्वियसली सोवियत यूनियन का एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा रहा, बाद में इसने लिगेसी ली सोवियत यूनियन की। इसके अलावा आर्मेनिया, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान साथ मिलकर आए और कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी को साइन किया गया। इसे ताशकंद ट्रीटी के नाम से भी पुकारा जाता है बिकॉज इसे ताशकंद में ही साइन किया गया था। बाद में तीन और देश इकट्ठा आए, अजरबैजान, बेलारूस और जॉर्जिया। 1994 में इस ट्रीटी को इफेक्ट में लाया गया, लेकिन बाद में अजरबैजान, जॉर्जिया और उज्बेकिस्तान ने छोड़ दिया। तो ये नौ मेंबर्स हुए थे इसके, लेकिन बाद में घट के वापस छह हो गए। अभी जो वर्तमान में छह मेंबर्स हैं, दो हज़ार Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russian Federation और तजाकिस्तान। अब इसमें तजाकिस्तान को क्यों फोकस किया गया है, यहाँ मिलिट्री ड्रिल की बात क्यों चल रही है? क्योंकि तजाकिस्तान इन छह मेंबर्स में से एकमात्र ऐसा देश है जो अफगानिस्तान के साथ बॉर्डर शेयर करता है। अफगानिस्तान इस समय काफी अनस्टेबल है तालिबान के टेक ओवर के बाद। तो तजाकिस्तान की सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए इस ड्रिल को कंडक्ट करने का प्लान किया गया है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल एनसीएलटी और आईटीएआई के बारे में है। एनसीएलटी का फुल फॉर्म है नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल और आईटीएटी, ये आई नहीं है टी है, इसका फुल फॉर्म है income tax appellate tribunal. Context ये है कि गवर्नमेंट ने अभी 31 लोगों को अपॉइंट किया है जुडिशियल, टेक्निकल और अकाउंटेंट मेंबर के तौर पे इन दोनों बॉडीज में। ये डेवलपमेंट काफी महत्वपूर्ण है क्योंकि कुछ समय पहले ही सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाई थी कि वेरियस ट्रिब्यूनल्स में बहुत ज्यादा वैकेंसीज हैं और सरकार संज्ञान में नहीं ले रही है। लगभग 250 पोस्ट वेरियस ट्रिब्यूनल्स में और अपीलेट ट्रिब्यूनल्स में खाली पड़े हुए हैं। इसी के बाद ये अपॉइंटमेंट्स किए गए हैं। बात करते हैं एनसीएलटी की, नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल। ये क्वासी जुडिशियल बॉडी है जो कंपनी के संबंध में जो भी इश्यूज आते हैं उन पर बातचीत करती है। 2016 में इसे कंपनीज एक्ट 2013 के आधार पर बनाया गया था। इस संबंध में रिकमेंडेशन आई थी जस्टिस इराडी कमेटी की।
ये मेनली कंपनी लॉ और इंसॉल्वेंसी के लॉ के संबंध में मुद्दों को हैंडल करता है। इसमें जो लोग मेंबर होते हैं उनके टर्म की अगर आप बात करें तो इनका टर्म पांच साल का होता है या फिर पैंसठ साल, जो भी पहले पूरा हो जाए, या फिर further order, until further order जोड़ दिया गया, मतलब इनके टर्म को आगे एक्सीड भी किया जा सकता है। अगर आप इनकम टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल के बारे में जानना चाहें तो ये इनकम टैक्स के मामलों को देखता है, नाम से स्पष्ट है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। ये एक स्टैच्यूटरी बॉडी है जो डायरेक्ट टैक्स के फील्ड में वर्क करती है, उस संबंध में मुद्दों को हैंडल करती है। ये पहला ट्रिब्यूनल बना था 1941 में, इसीलिए इसे मदर ट्रिब्यूनल के नाम से भी पुकारा जाता है। ये इंडिपेंडेंट रहे और बढ़िया से काम कर सके, इसीलिए इसे ministry of law and justice के डिपार्टमेंट ऑफ लीगल अफेयर्स के अंदर रखा गया, न कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के। अगर इस संबंध में कोई ऑर्डर आया है, I T A T के द्वारा दिया गया है, अवार्ड दिया गया है, उसे अगर किसी को चैलेंज करना है तो वो रेस्पेक्टिव हाई कोर्ट में जा सकता है।
हमारा next article professor S K Joshi laboratory excellence award के बारे में है। क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया ने इस अवार्ड को लॉन्च किया है। नाम से स्पष्ट है, इसमें लेबोरेटरी को अवार्ड दिया जाएगा। ये कंट्री का इस प्रकार का पहला एक्सीलेंस अवार्ड है जहां पर हम किसी लेबोरेटरी को अवार्ड देने की बात कर रहे हैं। ये ओपन होगा सभी प्रकार की ऑपरेशनल लेबोरेटरीज के लिए। आप बताइए आपके यहाँ टेस्टिंग, कैलिब्रेशन, मेडिकल फैसिलिटीज कैसी हैं, और उसके बाद उसके बेसिस पे ये देखा जाएगा कि आप कैपेबल हैं या नहीं हैं इस अवार्ड के लिए। ये award Padma Bhushan awardee late professor S K Joshi ji के नाम पर रखा गया है, जो साइंस और एकेडमिक के फील्ड में बहुत ही बढ़िया काम करके जा चुके हैं। क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के बारे में बात करें तो 1997 में इसे एक ऑटोनॉमस बॉडी के रूप में बनाया गया था। Department of industrial policy and promotion के तहत काम करता है, जो कि ministry of commerce and industry का हिस्सा है। चेयरमैन कौन होगा क्यूसीआई का? एक्चुअली में जो भी चेयरमैन, चेयरमैन होगा उसे हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर के द्वारा अपॉइंट किया जाएगा। इस दौरान वो रिकमेंडेशन लेते हैं जो भी इंडस्ट्रीज हैं उनकी। इंडस्ट्रीज रिकमेंड करती हैं कि आप इन्हें चेयरमैन बना दीजिए, उन्हें सही लगेगा तो वो बना देंगे। तो ये तो बातें क्यूसीआई के बारे में भी होगी। देखिए यूपीएससी 2017 में क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया पे एक प्रश्न पूछा गया था, मतलब ऐसे विषयों पे प्रश्न पूछे जाते हैं। दो स्टेटमेंट था कि क्यूसीआई को सेटअप किया गया है गवर्नमेंट और इंडियन इंडस्ट्री के द्वारा मिलकर, और दूसरा है कि जो चेयरमैन होते हैं क्यूसीआई के उन्हें प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट करते हैं इंडस्ट्रीज की रिकमेंडेशन पर। यहां पर स्पष्ट है कि दो के दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं और हमारा जवाब है सी। हमारा next article customs notified airport के बारे में है। कुशीनगर एयरपोर्ट हाल फिलहाल में न्यूज में रहा है। इसका रीजन ये है because central board of indirect taxes and customs ने, यानी कि सीबीआईसी ने कुशीनगर एयरपोर्ट को कस्टम नोटिफाइड एयरपोर्ट डिक्लेयर कर दिया है। अब सवाल यह है कि अगर किसी एयरपोर्ट को कस्टम नोटिफाइड एयरपोर्ट डिक्लेयर कर दिया जाए तो उससे क्या फर्क पड़ता है, इसका मतलब क्या है? अगर कोई एयरपोर्ट कस्टम्स नोटिफाइड एयरपोर्ट बन जाता है, इसका मतलब कि वहां पर कुछ फैसिलिटीज को इंप्रूव किया जाएगा, जो भी इंपॉर्टेंट गुड्स हैं वहां पर उनकी अनलोडिंग की जा सकेगी और जो वेरियस एक्सपोर्ट गुड्स हैं उनकी लोडिंग भी इस एयरपोर्ट पे की जाएगी और उस संबंध में जो भी रिक्वायर्ड इंफ्रा है वो उस एयरपोर्ट पर अवेलेबल करवाया जाएगा। ये एयरपोर्ट जो कुशीनगर एयरपोर्ट है ये इंटरनेशनल पैसेंजर्स के मूवमेंट को भी फैसिलिटेट करेगा, because Kushinagar as we know एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट पिलग्रिमेज साइट भी है। कुशीनगर वही जगह है जहां पर महात्मा बुद्ध जी को महापरिनिर्वाण मिला, उन्होंने अपनी अंतिम सांस ली। इस लिहाज से एक बहुत ही होली बुद्धिस्ट पिलग्रिमेज साइट बन जाती है और दुनिया भर से लोग इस प्लेस को विजिट करने आते हैं। कुशीनगर के आसपास कई और सारी इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट साइट्स हैं, इसलिए भी कुशीनगर एक अट्रैक्शन का सेंटर बना रहता है। जैसे कि श्रावस्ती की दूरी कुशीनगर से महज 238 किलोमीटर है, कपिलवस्तु 190 किलोमीटर और लुम्बिनी भी महज एक सौ पंचानवे किलोमीटर की दूरी पर है। तो कुशीनगर सेंटर ऑफ अट्रैक्शन रहता है obviously. Next article isothermal forging technology के बारे में है। डीआरडीओ ने अभी हाल ही में एक बहुत ही क्रिटिकल टेक्नोलॉजी को डेवलप किया है, नाम है आइसोथर्मल फोर्जिंग टेक्नोलॉजी। ये कोई नई टेक्नोलॉजी नहीं है, कई सारे देशों के पास ये टेक्नोलॉजी ऑलरेडी है। इसका इस्तेमाल एरो इंजन्स में किया जाता है, एरोप्लेन्स या फाइटर जेट्स के जो इंजन बनते हैं उसमें। फोर्जिंग का मतलब होता है शेप देना। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि जो फाइटर जेट्स में इंजन्स इस्तेमाल किए जाते हैं वो बहुत ही स्ट्रांग होते हैं। उनमें जो भी कंपोनेंट्स यूज किए जाते हैं उसके लिए ज़रूरी है कि वो कंपोनेंट्स हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर को बियर करने की क्षमता रखते हों। इसीलिए उन टूल्स को बनाने के लिए, उन कंपोनेंट्स को बनाने के लिए स्पेसिफिक तरीकों का भी इस्तेमाल किया जाता है। जो भी टूल्स बनाए जाते हैं उनको एक शेप दिया जाता है। क्योंकि यूजुअली बहुत ही हाई क्वालिटी के मेटल्स यूज किए जाते हैं इन टूल्स को बनाने के लिए। कई बार टाइटेनियम अलॉय का इस्तेमाल किया जाता है। जो टाइटेनियम अलॉय होता है वो काफी हार्ड होता है, उसे शेप देना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन वो हाई टेम्परेचर और प्रेशर बियर कर सकता है। लेकिन टाइटेनियम अलॉय के कंपोनेंट्स बनाना इतना आसान नहीं होता। उसके लिए हम क्लोज्ड डाई प्रोसेस का इस्तेमाल करते हैं। जो लोग टेक्निकल फील्ड से बिलोंग करते होंगे वो डाई समझते होंगे। देखिए डाई ये होता है, ये एक ऑब्जेक्ट होता है जिसके पास एक सर्टेन शेप होता है और उसके बीच में हम एक वर्क पीस रखते हैं। वर्क पीस मान लीजिए यहां पर टाइटेनियम अलॉय हो गया जिसका कंपोनेंट हमें बनाना है, और जिस इस डाई में जो शेप है उसी शेप का कंपोनेंट हमें मिलेगा। अब ये डाई के बीच में जो वर्क पीस रखा गया, मान लीजिए टाइटेनियम अलॉय, ये इसको प्रेशर देगा, दबाएगा, और उसके बाद ये जो शेप इस डाई का है वही शेप ये टाइटेनियम अलॉय ले लेगा। अब देखिए टाइटेनियम अलॉय को शेप देने के लिए जरूरी होगा कि आप उस अलॉय को गर्म करें, तभी उसका शेप आएगा। क्योंकि टाइटेनियम अलॉय बहुत, मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं ये टाइटेनियम अलॉय का, कोई और भी मेटल हो सकता है। टाइटेनियम अलॉय की ही बात करते हैं क्योंकि काफी स्पेसिफिक इसका यूज किया भी जाता है। तो चूंकि ये जो डाई है ये काफी स्लो काम करेगी, वो बहुत ही हार्ड मेटल है, या बहुत ही धीमे धीमे वो एक शेप अवेल करेगा।
अब अगर आप इस अलॉय को गर्म करते भी हैं तो एक खतरा ये रहता है कि पूरी प्रक्रिया में जब ये डाई इसको प्रेशर देगा तो जो हीट है वो इस डाई में ट्रांसफर हो जाएगी, इससे शेप में डिफॉर्मिटी आ सकती है। इससे बचने के लिए किया क्या जाता है कि जो अलॉय है जिसका हम वो टूल बना रहे हैं, कंपोनेंट बना रहे हैं, उसको और इस डाई को सेम टेम्परेचर दिया जाता है ताकि टेम्परेचर ट्रांसफर ना हो और कंपोनेंट में किसी भी प्रकार की डिफॉर्मिटी ना आए। ये कहने में आसान लगता है, लेकिन इस टेम्परेचर को लंबे समय तक मेंटेन करना और उस टूल को डिफॉर्मिटी से बचाना एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होता है। इसे अभी हाल ही में डीआरडीओ ने डेवलप किया है। तो कुल मिला के इसमें जो आइसोथर्मल फोर्जिंग की जाएगी उसमें क्लोज्ड डाई प्रोसेस का इस्तेमाल किया जाएगा, जिसे आपने इस इमेज में देखा और समझ भी लिया। प्रोसेस के जरिए हम इंजीनियर पार्ट्स को तैयार करते हैं जिनका इस्तेमाल जेट इंजन्स में किया जाता है और भी कई तरीके के एरोस्पेस कंपोनेंट्स यहाँ पर डेवलप किए जाते हैं जिनकी डेंसिटी बहुत हाई होती है लेकिन उनका वेट हल्का होता है, क्योंकि अगर वो भारी होंगे तो ज़्यादा फ्यूल खर्च करवाएंगे। ये वही बात है कि वर्क पीस और जो डाई है उसके बीच टेम्परेचर लॉस ना हो, इसलिए ये टेक्निक थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स बन जाती है। इस प्रोसेस में काफी जो स्लो रेट में शेप को तैयार किया जाता है, इसीलिए हीटेड डाई और वर्क जो कंपोनेंट है, जो मेटल है, दोनों का temperature more and less similar रखा जाता है। लंबा फोर्जिंग टाइम इस प्रोसेस को कॉम्प्लेक्स बनाता है और अगर हम इस पूरी प्रक्रिया को अच्छे से फॉलो करते हैं तो हमें nearly ready to use component मिल जाता है, जिसके बाद हमें कुछ खास उसमें करना नहीं पड़ता, बस वो कंपोनेंट हमें मिल गया उस डाई के शेप का, हम उसे यूज कर लेते हैं। ये क्रूशियल टेक्नोलॉजी है जिसे डेवलप करने के बाद हम एरो इंजन्स को बनाने के फील्ड में सेल्फ रिलायंट बनेंगे। और इंडिया कुछ ऐसे देशों की श्रेणी में आ गया है जो ऐसी क्षमता रखते हैं, ऐसी मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी रखते हैं जो एरो इंजन के कंपोनेंट्स तैयार कर सकते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल, हमारा नेक्स्ट आर्टिकल दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे के बारे में है, जो कि दुनिया का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे बन जाएगा रेडी होने के बाद। Minister for road transport and highway ने अभी हाल ही में इसके काम को रिव्यू किया। ये दिल्ली से लेकर मुंबई तक के बीच का है। 1380 किलोमीटर का ये 8 लेन एक्सप्रेसवे होगा। अगर आवश्यकता पड़ी तो इसे 12 लेन भी बनाया जा सकता है। 2023 में ओपन होने की संभावना है। हरियाणा के सोहना से शुरू होकर ये मुंबई के मीर भायंदर, ये जो जगह है, अगर मैं सही प्रोनाउंसिएट कर रहा हूं तो वहां तक जाएगा। कई सारे स्पेशल फीचर्स हैं इस एक्सप्रेसवे के किनारे, बहुत सारी एमिनिटीज मिलेंगी जैसे कि resorts, restaurants, food courts, fuel station, truckers के लिए जो फैसिलिटी रिक्वायर्ड है, लॉजिस्टिक पार्क, ये सब होगा। हेलीकॉप्टर एम्बुलेंस सर्विस भी होगी, अगर कोई एक्सीडेंट होता है तो आसानी से वहां पर हम सर्विसेज दे सकें। ये एक्सप्रेसवे दुनिया का दूसरा और एशिया का पहला ऐसा एक्सप्रेसवे होगा जहां पर एनिमल्स के गुजरने के लिए ओवरपास बनाया गया है ताकि वो आसानी से आ जा सकें और एक्सीडेंट्स ना हो। यहां पर दो आइकॉनिक 8 लेन टनल्स भी बीच में आएंगे। एक तो देखिए जो मुकुंदरा सेंचुरी है वहां पर होगा राजस्थान में, और दूसरा होगा
माथेरन में, जो कि इको सेंसिटिव जोन है महाराष्ट्र का, वहां पे। सिग्निफिकेंस की बात करें तो ये आसपास के जो रीजन्स हैं उनकी सिग्निफिकेंस को एनहेंस करेगा, कनेक्टिविटी बढ़ेगी, वो इकोनॉमिक हब बनेंगे लाइक जयपुर, किशनगढ़, अजमेर, कोटा, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, भोपाल, उज्जैन, इंदौर, अहमदाबाद, वडोदरा, सूरत। एनुअल फ्यूल भी बचेगा क्योंकि इजी फ्लो होगा, 320 मिलियन लीटर फ्यूल के बचने की संभावना है, जिससे CO2 का एमिशन कम होगा। और इस प्रोजेक्ट में कई सारे लोगों को जॉब भी मिल रही है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल एक और इंडेक्स के बारे में है, that is state food safety index. देखिए, इंडेक्स और रिपोर्ट पर एक प्रश्न तो यूपीएससी पूछ ही लेती है अगर आप पिछले सालों का ट्रेंड उठाकर देखेंगे तो। तो अगर आपने 50-60 जो भी इंडेक्स न्यूज में आ रहे हैं या इंपॉर्टेंट हैं वो तैयार किए हुए हैं तो आपके दो नंबर तो फिक्स हो जाते हैं, इसीलिए इन्हें नजरअंदाज करना बुद्धिमानी नहीं होगी। स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स की बात करें तो इसे अभी हाल ही में रिलीज किया गया है food safety and standards authority of India के द्वारा। इसे आप शॉर्ट में फसाई बोल सकते हैं। अब यहां पर देखिए, फसाई इसे डेवलप करता है, फुल फॉर्म मैंने आपको बता दिया, food safety standard authority of India. यहां पर पांच पैरामीटर्स के बेसिस पर फूड सेफ्टी को वेरियस स्टेट्स में मेजर किया जाता है, राज्यों में मेजर किया जाता है। ये पांच मेजर्स हैं। Human resource and institutional arrangement, वहां पर लोगों का इस्तेमाल कैसे हो रहा है, इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म कैसे वर्क करता है फूड सेफ्टी को लेकर, जो भी नॉर्म्स हैं उनसे वो राज्य अच्छे से कंप्लाई कर रहा है अथवा नहीं, फूड टेस्टिंग का इंफ्रा और सर्विलांस कैसा है, जो भी लोग फूड सेफ्टी में इन्वॉल्व हैं उनकी ट्रेनिंग और कैपेसिटी बिल्डिंग हो रही है कि नहीं, और कंज्यूमर एम्पावरमेंट कैसा है, लोग फूड सेफ्टी को लेकर अवेयर हैं या नहीं, वो जानते हैं कि नहीं कि उनका फूड सेफ है कि नहीं। इन सभी पैरामीटर्स पे स्टेट्स को इवेल्युएट किया जाता है। इस लिहाज से ये पूरा इंडेक्स क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव दोनों ही मॉडल पर फूड सेफ्टी के पूरे मैटर को इवेल्युएट करता है बिल्कुल ऑब्जेक्टिव तरीके से। स्टेट्स की रैंकिंग की बात करें तो बड़े राज्यों में नंबर वन पे गुजरात, दूसरे पे केरला और तीसरे पे तमिलनाडु है। छोटे राज्यों में नंबर वन पे गोवा, दूसरे पे मेघालय और तीसरे पे मणिपुर है। अगर आप बात यूटीज की करेंगे तो आपको नंबर वन पे जम्मू एंड कश्मीर मिलेगा, देन अंडमान एंड निकोबार और फिर नंबर आएगा न्यू दिल्ली का। अब अगर इतनी बात हो रही है तो फसाई पर भी चर्चा कर ही लेते हैं। ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है, ministry of health and family welfare के तहत काम करती है, स्टैचुरी बॉडी है। इसका मतलब यह है कि इसके लिए कोई कानून आया होगा। बिल्कुल आया था, 2006 में food safety and standards act आया था, जिसके तहत इस बॉडी को बनाया गया। फसाई फूड बिजनेस को पूरे इंडिया में मॉनिटर और गवर्न करता है, यही लाइसेंसिंग करता है और कोशिश करता है कि इंडिया में जो भी फूड है वो प्रोटेक्टेड रहे और पब्लिक हेल्थ को बढ़िया तरीके से इंश्योर किया जाए। So that was all about state food safety index. हमारा next article solar DC cooking system के बारे में है। Central mechanical engineering research institute ने, जिसे आप C S I R C M E R के नाम से भी पुकारते हैं, एक solar DC cooking system develop किया है। मतलब सोलर एनर्जी का इस्तेमाल करेंगे और जो करंट होगा वो होगा डायरेक्ट करंट, यानी कि DC. It is a kind of induction जिस पे आप खाना पकाते हैं। लेकिन ये सोलर एनर्जी का इस्तेमाल
डीसी के फॉर्म में करेगा। तो सबसे पहले हम एसी और डीसी के बीच का अंतर समझ लेते हैं। एसी मतलब अल्टरनेटिंग करंट और डीसी मतलब डायरेक्ट करंट। जैसे इंडिया में जो इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो है वो डिसाइड किया गया है कि वो 50 हर्ट्ज होगा। अब 50 हर्ट्ज का मतलब क्या होता है, आम बोलचाल की भाषा में बताऊं तो आपका जो बल्ब है वो एक सेकंड के भीतर 50 बार जलेगा और बुझेगा। तो जो इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो होता है जिसे आप करंट बोलते हैं, उसमें एक अल्टरनेट प्लस एंड माइनस देखने को मिलता है। मतलब एक बार करंट पॉजिटिव जाएगा और फिर वो निगेटिव जाएगा, देन अगेन पॉजिटिव जाएगा, अगेन निगेटिव जाएगा। तो ये चूंकि अल्टरनेट चलता है इसलिए इसे अल्टरनेटिंग करंट कहा गया है। नॉर्मल आपके घर में जो पावर लाइंस होती हैं और जो घर में हम बिजली इस्तेमाल करते हैं वो अल्टरनेटिंग करंट होता है। जब इसका झटका लगता है, लाइक अगर आपने इस करंट को छुआ तो ये पहले चिपकाता है और फिर छोड़ देता है, फेंक देता है, कहते हैं करंट ने फेंक दिया, क्योंकि जब ये पॉजिटिव जाएगा तो चिपकाएगा और जब निगेटिव जाएगा तो दूर फेंक देगा। डायरेक्ट करंट में ऐसा अल्टरनेट सिस्टम नहीं होता, इसमें जो इलेक्ट्रिकल करंट होता है वो लगातार एक ही डायरेक्शन में फ्लो करता रहता है। इसीलिए जब डीसी किसी को चिपकाता है तो फिर जानलेवा होता है। ध्यान दीजिएगा कि आप अल्टरनेट करंट को स्टोर नहीं कर सकते, इसे स्टोर करने के लिए आपको डायरेक्ट करंट की आवश्यकता पड़ती है। तो जो बैटरीज वगैरह में करंट आप स्टोर करते हैं वो डायरेक्ट करंट होता है, डीसी। लेकिन अगर आप चाहें कुछ मैकेनिकल चेंजेस करके तो डीसी को सीधे यूज कर सकते हैं। तो वही चेंजेस अभी इस solar energy based cooking system में किया गया है। इससे इसकी इफिशियंसी 20 से 25% बढ़ जाएगी, क्योंकि पहले जो हम सोलर एनर्जी ले रहे हैं वो डीसी के फॉर्म में आ रहा है, देन हम उसको एसी में कन्वर्ट करेंगे और फिर उसे इंडक्शन में यूज करेंगे। अब इससे इलेक्ट्रिसिटी रिड्यूस होगी, उसका ह्रास होगा, एफिशिएंसी घटेगी। तो अगर हम सीधा डीसी करंट इस कुकिंग सिस्टम में यूज कर रहे हैं तो ये ज्यादा इकोनॉमिकल होगा और कन्वेंशनल सोलर कुकिंग सिस्टम की तुलना में ज्यादा इफिशियंट होगा। ये कार्बन डाइऑक्साइड के एमिशन को भी कम करेगा, बिकॉज हम अगर different use of, uh, different type of energy use कर रहे हैं कुकिंग के लिए तो डेफिनेटली उससे कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन बढ़ेगा। और ये कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन को 290 मिलियन टन तक कम कर सकता है, ये इसका पोटेंशियल है। चूंकि इसका मॉडल काफी सिंपल है तो मैन्युफैक्चरिंग में ज्यादा कॉम्प्लेक्सिटी नहीं आएगी, ये इकोनॉमिकल होगा और माइक्रो इंडस्ट्रीज भी इसे डेवलप कर पाएंगी। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल एवरग्रैंडे क्राइसिस के बारे में है। दुनिया भर के stock and bond markets China के इस क्राइसिस पर निगाह गड़ाए हुए हैं। एवरग्रैंडे ग्रुप ये चाइना की प्रॉपर्टी डेवलपर कंपनी है। ये बहुत लंबे समय से अपने इंटरेस्ट पे नहीं कर पा रहे हैं। संभावना ये है कि ये कंपनी बैंकरप्ट होगी। इस कंपनी का साइज बहुत बड़ा है। अगर ये कंपनी बैंकरप्ट होती है तो जो क्राइसिस होगा वो 2008 के जो लेहमन ब्रदर्स का कोलैप्स था बिल्कुल वैसा हो सकता है। मतलब पूरी दुनिया इससे प्रभावित होगी, ऐसी संभावना जताई जा रही है। अब देखिए जो कंपनी है एवरग्रैंडे ग्रुप, इन्होंने 1992-93 में अपने फंक्शन स्टार्ट किए। वो एक ऐसा समय था जब चाइना का रियल स्टेट बहुत बूम कर रहा था और जो रियल स्टेट में काम करने वाली कंपनीज थी उन्हें बहुत ही ईजी लोन दिए जा रहे थे। तो इस कंपनी ने भी खूब सारा लोन लिया और बहुत सारी साइट्स डेवलप करी।
अगर ये कंपनी आज डिफॉल्ट करती है तो एशिया में डिफॉल्ट करने वाली ये सबसे बड़ी कंपनी बन जाएगी। इससे इन्वेस्टर्स का कॉन्फिडेंस गिरेगा पूरे विश्व में। ये कंपनी कह रही है चाइना से कि जो गवर्नमेंट है कि आप हमें बेल आउट पैकेज दीजिए, हमें बचाइए। हालांकि इसकी संभावना कम है कि चाइनीज गवर्नमेंट इनको बेल आउट पैकेज देगी। हालांकि वो डैमेज को कंट्रोल करने की कोशिश जरूर कर रहे हैं। जैसे कि हम बात कर रहे थे कि एक समय में इन्हें बहुत सारा इजी लोन बैंक से मिला और इस कंपनी का साइज बढ़ता चला गया, लेकिन जब चाइना को ऐसा लगा कि हाँ इस प्रकार के जो लोन हैं वो डिफॉल्ट होंगे, इनका साइज बढ़ता जा रहा है, तो उन्होंने इस प्रकार के लोन पर रोक लगा दी। तो जब बैंक से इनको पैसा मिलना बंद हो गया, लेकिन इन्हें पैसे चाहिए थे अपने प्रोजेक्ट्स के लिए, तो ये एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी की तरह काम करने लगे, लोगों के वेल्थ को मैनेज करने लगे और 8 से 12% का इंटरेस्ट देने लगे। लोग काफी इंटरेस्टेड हुए, उन्होंने अपना पैसा इस कंपनी में लगाना शुरू किया। इवन इनके खुद के एम्प्लॉयज ने पैसा लगाना शुरू किया। वर्तमान में 1 लाख के ऊपर इनके एम्प्लॉयज हैं। लेकिन उसके बाद धीमे धीमे जो रियल स्टेट है उसका मार्केट डाउन गया। बहुत सस्ते फ्लैट्स बेचने या मकान बेचने के बावजूद लोगों ने इंटरेस्ट दिखाना बंद कर दिया। जब इनके पास खूब सारे पैसे थे तो ये और भी कई सारे बिजनेस में चले गए। ये वाटर बॉटल्स बनाने लगे, इन्होंने एक फुटबॉल टीम खरीद ली, एक स्टेडियम बना लिया और भी कई तरीके के बिजनेस में ये गए। लेकिन अभी जो इनका लॉस है उनकी ये बिजनेसेस कंपनसेट कर नहीं पा रहे हैं। सितंबर 23 को इनकी डेडलाइन थी जो उन्होंने मिस कर दी। इन्हें 83.5 मिलियन का इंटरेस्ट पेमेंट करना है जो डॉलर डिनोमिनेटेड बॉन्ड्स के ऊपर है, और वो दे नहीं पा रहे हैं। अगर ऐसा होगा तो ये चाइना का लेहमैन मोमेंट होगा, वही जो 2008 का सब प्राइम क्राइसिस था। लेहमैन ब्रदर्स ने बैंकरप्सी फाइल करी थी 2008 में। देखिए, किसी भी बैंक के दो प्रकार के कस्टमर होते हैं। प्राइम कस्टमर जिनका रिकॉर्ड बहुत अच्छा होता है, जो अपना इंटरेस्ट पेमेंट टाइम से चुकाते हैं और लोन भी समय से दे देते हैं। दूसरे प्रकार के कस्टमर्स होते हैं, वो होते हैं सब प्राइम, मतलब ये कम संभावना होती है कि अपना इंटरेस्ट पेमेंट समय से देंगे और अपना प्रिंसिपल समय से देंगे। तो जो बैंक्स होते हैं वो सब प्राइम कस्टमर्स को लोन देने से कतराते हैं। लेकिन जब यूएसए का रियल स्टेट मार्केट बूम जा रहा था तो लेहमन ब्रदर्स ने सब प्राइम कस्टमर्स को बहुत बड़ी संख्या में लोन दिया, और ये जो लोन था प्रॉपर्टीज पर ये इंक्रीमेंटल था। मतलब ये होगा कि शुरू में आपको कम ब्याज देना पड़ेगा, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता जाएगा ब्याज बढ़ता जाएगा। तो कन्विंस किया जाता था कि आप इतने समय में पे कर देना, आपको ज्यादा ब्याज नहीं देना पड़ेगा। लेकिन लोग पे कर नहीं पाते थे, समय बीतता जाता था, ब्याज का अमाउंट बढ़ता जाता था, वो दे नहीं पाते थे। सिचुएशन ऐसी आई कि लेहमन ब्रदर्स का पूरा जो फाइनेंशियल मैकेनिज्म था वो कोलैप्स कर गया और दुनिया ने एक सब प्राइम क्राइसिस फेस किया। ये 2008 का ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस था। इसके बाद ये क्लियर हो गया कि गवर्नमेंट इतनी भी एबल नहीं होती कि हर प्रकार के क्राइसिस को मैनेज कर सके। अगर फाइनेंशियल पैनिक आएगा तो वो मिस हैंडल होगा। तो बिल्कुल यही सिचुएशन इस समय चाइना में बन रही है। अगर ऐसा होता है तो देखते हैं कि ग्लोबल फाइनेंशियल सिस्टम में इसका क्या प्रभाव पड़ता है।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल गोवा कैश्यू फेनी के बारे में है। फेनी एक प्रकार की वाइन होती है, एक प्रकार की शराब होती है। जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि ये कैश्यू, कैश्यू यानी कि काजू के फ्रूट से बनाई जाती है, उसकी बेरी से, और गोवा में बनाई जाती है, तो गोवा कैश्यू फेनी नाम दे दिया गया। इस संबंध में एक पॉलिसी आई है, गोवा गवर्नमेंट्स फेनी पॉलिसी 2021। मैं आपको बता दूं कि गोवा की जो कैश्यू फेनी है इसे सन 2000 में ही ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का दर्जा दे दिया गया था। और इस प्रकार की पॉलिसी लेकर आने का उद्देश्य यह है कि हम इसे इंटरनेशनल लेवल के लिकर का दर्जा दे सकें, जैसे कि मैक्सिको का टकीला, जापानीज शेक और रशिया का वोडका। यह पहला लिकर प्रोडक्ट है इंडिया का जिसे हेरिटेज ड्रिंक का स्टेटस दिया गया था और सन 2000 में जीआई टैग। वैसे देखिए जो फेनी है वो गोवा में केवल कैश्यू से नहीं बनती बल्कि कोकोनट से भी बनती है, लेकिन जीआई टैग केवल कैश्यू फेनी को ही दिया गया है। जो कैश्यू के फ्रूट्स होते हैं वो काफी ज्यादा गोवा की आइडेंटिटी से, इथोस से जुड़े हुए हैं। तो जो उसका कैश्यू नट होता है उसे तो अलग कर लेते हैं उसकी बेरी से, उसमें से काजू निकाल लेते हैं, और ऊपर जो उसकी बेरी होती है जो पकती है और अपने पेड़ से खुद से ही गिरती है, उसी को क्रश करके ये फेनी यानी कि ये शराब बनाई जाती है। इसकी पहली मैन्युफैक्चरिंग माना जाता है कि सन 1600 में की गई थी, जब पुर्तगीज ब्राजील से इंडिया में कैश्यू के प्लांट लेकर आए। वर्तमान में गोवा में 26 वैरायटी ऑफ फेनी तैयार की जाती है। ये वहां के कल्चरल ट्रेडिशन, क्यूजीन यानी कि भोजन और मेडिसिनल वैल्यू के साथ जुड़ा हुआ है। जीआई टैग की बात करें तो ये किसी भी सामान को उसके विशेष कैरेक्टरिस्टिक की वजह से एक आइडेंटिटी देता है जो किसी पार्टिकुलर ज्योग्राफी में ही होते हैं। वो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स हो सकता है, नेचुरल हो सकता है, या फिर कोई ऐसी चीज जो किसी स्पेसिफिक लोकेशन पे ही मैन्युफैक्चर की जाती है, उसे जीआई टैग दे देते हैं। उद्देश्य ये होता है कि इस जगह बनने वाली या मिलने वाली ये चीज स्पेशल है, इसके पास एक स्पेसिफिक क्वालिटी है, इससे उसका मार्केट बढ़ता है, लोग उसकी ओर ज्यादा अट्रैक्ट होते हैं। इस संबंध में एक कानून है, geographical indication of goods registration and protection act of 1999, controller general of patent design and trademarks, जो कि ज्योग्राफिकल इंडिकेशन के लिए रजिस्ट्रार होते हैं, वो इसे एडमिनिस्टर करते हैं। एक बार अगर जीआई टैग मिला है तो ये 10 सालों तक रहता है, उसके बाद इसे फर्दर 10 साल के लिए एक्सटेंड करवाया जा सकता है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल मेघ ई ए इनिशिएटिव के बारे में है। इसका फुल फॉर्म है मेघालय एंटरप्राइज आर्किटेक्चर। मेघालय के चीफ मिनिस्टर और union information and technology minister ने ज्वाइंटली मेघ ई ए लॉन्च किया। सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं कि एंटरप्राइज आर्किटेक्चर का मतलब क्या होता है। किसी भी एंटरप्राइज में कई सारी चीजें वर्क करती हैं, जैसे कि उनका प्रोडक्शन मॉड्यूल हो सकता है, मार्केटिंग मॉड्यूल हो सकता है, जो आउटपुट मॉड्यूल है, इन सबको आपस में लिंक करने की आवश्यकता होती है। और ये जो लिंकिंग होती है यही एक एंटिटी को स्ट्रक्चर्ड मैकेनिज्म प्रोवाइड करवाती है। तो इन सभी चीजों को लिंक करके उसे एक यूनिट के रूप में कन्वर्ट करना, इसे एंटरप्राइज आर्किटेक्चर कहा जाता है। एंटरप्राइज आर्किटेक्चर गवर्नमेंट अपने मैकेनिज्म में भी लगाती है ताकि वो बेहतर गवर्नमेंट सर्विसेज की डिलीवरी कर सके।
तो अभी देखिए, इसके पहले मैं आपको बैकग्राउंड में बता देता हूं कि यूनाइटेड नेशंस का ई गवर्नेंस सर्वे हुआ था। उसमें उन्होंने इंडिकेट किया कि जो सरकारें हैं उन्हें पॉलिसी इंटीग्रेशन ऑप्ट करना चाहिए। पॉलिसी इंटीग्रेशन का मतलब समझ रहे हैं, जो सरकार के अलग-अलग डिपार्टमेंट, अलग-अलग एंटिटीज, अलग-अलग इनिशिएटिव्स या पॉलिसीज बनाते हैं, वो लोगों के लिए कई बार बहुत कम्बरसम होते हैं और अनएक्सेसिबल होते हैं। तो उन्हें सरकारों को उसे इस तरीके से इंटीग्रेट करना चाहिए। इसके लिए वो चाहे तो बिग डेटा एनालिटिक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं कि कैसे इंडिकेट किया जाए ताकि गवर्नमेंट जो सिटीजन्स हैं वो गवर्नेंस को और बेहतर तरीके से एक्सेस कर सके। सरकार ने जब यूएन ई गवर्नेंस के सर्वे को एनालाइज किया तो उन्होंने सोचा कि हम भी कुछ करते हैं। तो सरकार ने इस संबंध में एक वर्किंग ग्रुप बनाया। वर्किंग ग्रुप को हेड किया जा रहा था जे सत्यनारायण जी के द्वारा। इन्होंने रिकमेंडेशन देकर इंडिया एंटरप्राइज आर्किटेक्चर यानी कि इंड ई ए फ्रेमवर्क तैयार किया। ये जो इंड ई ए फ्रेमवर्क तैयार किया गया गवर्नेंस को और बेहतर करने के लिए, इसी की तर्ज पर पहले मैं आपको इंड ई ए फ्रेमवर्क बता देता हूं। 2018 में I N D E A ये पूरा फ्रेमवर्क डिजिटल इंडिया प्रोग्राम के तहत लॉन्च किया गया। ये एक नेशनली पोर्टेबल और स्केलेबल डिजिटल प्लेटफॉर्म था जिसके माध्यम से वेरियस गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स को या पॉलिसीज को इंटीग्रेट किया गया ताकि उन्हें आसानी से एक्सेस किया जा सके। It was a kind of generic framework जहां पे रेफरेंस मॉड्यूल के माध्यम से मतलब सरकार के जो भी वेरियस मिनिस्ट्रीज हैं, स्टेट या गवर्नमेंट एजेंसीज हैं, उनकी पॉलिसीज को एक साथ इकट्ठा किया गया, पूरे गवर्नमेंट के आर्किटेक्चर को यूनाइट किया गया। तो ये तो सरकार ने यूनियन के लेवल पे किया, सेंट्रल के लेवल पे किया गया। फिर मेघालय ने सोचा कि हम भी कुछ ऐसा करते हैं, तो मेघालय अपने लेवल पे गवर्नेंस में बेहतरी लाने के लिए ये काम करने वाला पहला राज्य बन गया। मेघालय एक नॉर्थ ईस्टर्न राज्य है, उसकी लोकेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये है मेघालय, यहाँ पे आसाम है, ये अरुणाचल प्रदेश है, ये नागालैंड है, ये मणिपुर है, ये मिजोरम है और ये त्रिपुरा है। यहाँ पे है सिक्किम, ये हमारा पड़ोसी देश भूटान है, ये नेपाल है, ये म्यांमार है और ये बांग्लादेश है। तो आपने ये लोकेशन समझी। तो बिल्कुल उसी उद्देश्य से जैसे कि I N D यानी कि India E A enterprise architecture central government ने लॉन्च किया, वैसे ही मेघालय की सरकार ने मेघालय एंटरप्राइज आर्किटेक्चर लॉन्च किया। सर्विस डिलीवरी इंप्रूव करने के लिए है, किस संबंध में? गवर्नेंस के संबंध में। इसके लिए हम डिजिटल टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल कर रहे हैं। मेघालय की गवर्नमेंट का जो इनिशिएटिव है इसमें छह पिलर्स हैं: governance, human resource, entrepreneurship, primary sector, infrastructure और एनवायरनमेंट। इसे इंप्लीमेंट किया जा रहा है मेटी के द्वारा, नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के द्वारा और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट जो राज्यों के हैं उनके द्वारा। सिग्निफिकेंस प्रोजेक्ट की ये है कि मेघालय इसके बाद पहला राज्य बन गया जिसने I N D E A के तर्ज पर अपने यहाँ इस प्रकार का मैकेनिज्म ऑप्ट किया।
अगला आर्टिकल है हमारा पेमेंट बैंक से रिलेटेड, जहां पर सेबी ने रिसेंटली इन पेमेंट बैंक्स को अलाउ करा है कि ये इन्वेस्टमेंट बैंकर के तौर पे काम कर सकते हैं। अब ये इन्वेस्टमेंट बैंकर क्या होता है? ये जनरली कॉर्पोरेशन, गवर्नमेंट और अदर एंटिटीज के लिए पैसा इकट्ठा करने का काम करते हैं। अगर बात की जाए पेमेंट बैंक की, तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि नचिकेत मोर कमेटी ने सजेस्ट किया था स्मॉलर बैंक यानी पेमेंट बैंक के लिए।
ये एक ऐसे बैंक हैं जिनमें क्रेडिट रिस्क इन्वॉल्व नहीं होता, यानी ना तो ये लोन दे सकते हैं ना ये क्रेडिट कार्ड इशू कर सकते हैं। ये एक्सेप्ट कर सकते हैं डिमांड डिपॉजिट एक लाख तक का। उसके अलावा ये रेमिटेंसेज, मोबाइल पेमेंट, ट्रांसफर और परचेजेस जैसी बैंकिंग सर्विसेज दे सकते हैं। अगला आर्टिकल है हमारा, आरबीआई ने कुछ फ्रेमवर्क इशू किया है जिससे पेमेंट सर्विस ऑपरेटर को कंप्लाई करना होगा। इन फ्रेमवर्क को इशू करने के लिए आरबीआई ने इस्तेमाल किया है payment and settlement system act 2007 का। अब ये पेमेंट सर्विस ऑपरेटर क्या होता है? ये कुछ ऐसे लोग हैं जो ऑथराइज हैं आपके पेमेंट सिस्टम के लिए। इनमें हम इंक्लूड करते हैं National Payment Corporation of India, Visa, Clearing Corporation of India Limited, ऐसी सभी कंपनी को। यहां पर एक मिनिमम स्टैंडर्ड बनाने की कोशिश की गई है जहां पे हम मैनेज कर सके रिस्क को in case of outsourcing of payment. उसके अलावा पहले आरबीआई डायरेक्ट मेंबरशिप देता था इन लोगों को सेंट्रलाइज्ड पेमेंट सिस्टम की, जैसे आरटीजीएस और एनएफटी। अब कहीं ना कहीं इसको रेगुलेट करने की कोशिश की जा रही है यहाँ पे। अगला आर्टिकल है स्वेट इक्विटी से रिगार्डिंग। देखिए स्वेट इक्विटी क्या होता है? ये कुछ इस तरह के शेयर है जो एक कंपनी इशू करती है अपने एम्प्लॉयज को फॉर नॉन कैश कंसिडरेशन। इन इक्विटीज को जनरली स्टार्टअप्स और प्रमोटर्स यूज करते हैं अपनी कंपनी की फंडिंग के लिए। रिसेंटली सेबी ने कितने स्वेट इक्विटी आप इशू कर सकते हैं इसको चेंज किया है उन कंपनीज के लिए जो लिस्टेड है आपके इनोवेटर ग्रोथ प्लेटफॉर्म पे। बेसिकली इस प्लेटफॉर्म पे new age technology companies listed होती हैं। इस इनोवेटर ग्रोथ प्लेटफॉर्म को सेबी ने लॉन्च किया था 2019 के एक रेगुलेशन को अमेंड करके, जो कि था issue of capital and disclosure requirement regulation 2019। यहां पर हम इंक्लूड करते हैं उन टेक्नोलॉजीज को जैसे IT, IPR, data analytic, biotechnology, nano technology. इस प्लेटफॉर्म को लॉन्च करने के पीछे कारण ये था कि हम इन बिजनेस और सर्विस प्रोवाइडर को फंडिंग में हेल्प कर सकें। अगला आर्टिकल है हमारा वाटर प्लस सिटी के रिगार्डिंग। अभी रिसेंटली कंडक्टेड स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 के अकॉर्डिंग इंदौर आपकी पहली सिटी बन गई है जो वाटर प्लस सिटी है। ये वाटर प्लस सिटी वो सिटी होती है जहां पर जो वेस्ट वाटर है आपके जो घरों से निकलता है, कमर्शियल एस्टेब्लिशमेंट से निकलता है, उन्हें हम इस तरह से ट्रीट करते हैं कि वो इन्वायरमेंट के लिए थ्रेट नहीं है। अब बात की जाए स्वच्छ सर्वेक्षण की, तो ये एक एनुअल सर्वे है जहां पर हम क्लीनिनेस, हाइजीन और सैनिटेशन के ऊपर फोकस करते हैं सिटीज और टाउन्स में। इसे लॉन्च किया गया था स्वच्छ भारत मिशन के अंडर। यहाँ पे गौर करने वाली बात यह भी है कि इंदौर इंडिया की सबसे क्लीनेस्ट सिटी है।
अगला आर्टिकल है आरोग्य धारा 2.0 से रिगार्डिंग। देखिए, नेशनल हेल्थ अथॉरिटी ने अभी रिसेंटली एक इवेंट कंडक्ट किया क्योंकि 2 करोड़ लोगों ने हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट ली है आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के अंडर। इसका ऑब्जेक्टिव ये था कि हम और ज्यादा इंक्रीज कर सके इसकी रीच, साथ के साथ हम लोगों में अवेयरनेस क्रिएट कर सके अबाउट आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। अब यहाँ पे 3 इनिशिएटिव लॉन्च किए गए हैं। पहला है आयुष्मान मित्र, जहां पे सिटीजन्स को इंकरेज किया जा रहा है ताकि वो मोटिवेट कर सके सभी एलिजिबल बेनिफिशियरीज को, ताकि वो इस स्कीम के अंडर अपना आयुष्मान कार्ड बनवा सकें। ये आयुष्मान मित्र इन लोगों की हेल्प भी करेंगे इन कार्ड को इशू करवाने में। दूसरा इनिशिएटिव है अधिकार पत्र, जहां पे एक वेलकम नोट दिया जाएगा उन लोगों को जो इस स्कीम के बेनिफिशियरीज हैं, साथ के साथ उनके राइट्स को भी दर्शाया जाएगा इन अधिकार पत्र में। तीसरा है अभिनंदन पत्र, जहां पे एक थैंक यू नोट होगा सभी बेनिफिशियरीज के लिए। अगला आर्टिकल है हमारा फ्लोटिंग रेट फंड्स के रिगार्डिंग। देखिए, ये कुछ ऐसे बॉन्ड्स होते हैं जहां पे इकॉनमी के इंटरेस्ट रेट जैसे ही चेंज होता है तो इन फंड्स के भी रेट चेंज हो जाते हैं। ये आपको लॉसेस से बचाते हैं और साथ के साथ आपके रिटर्न्स को और ज़्यादा इंक्रीज करने की कोशिश करते हैं। सेबी के अकॉर्डिंग अगर कोई, अगर कोई कंपनी फ्लोटिंग रेट फंड को इश्यू करती है तो उन्हें कम से कम 65% ऑफ फंड इन्वेस्ट करना होगा फ्लोटिंग रेट इंस्ट्रूमेंट में। अभी रिसेंट टाइम में बहुत सा इन्वेस्टमेंट देखने को मिला है इन फ्लोटिंग रेट फंड्स में, क्योंकि ऐसी उम्मीद करी जा रही है कि इकॉनमी में अब इंटरेस्ट रेट एक बार फिर से बढ़ेगा। अब बात की जाए ये फ्लोटिंग रेट फिक्स रेट से डिफरेंट कैसे होता है, तो फिक्स रेट में चाहे इकॉनमी में इंटरेस्ट रेट बढ़े या घटे आपको उतना ही इंटरेस्ट मिलेगा, वेयर एज फ्लोटिंग में वो, वो चेंज होता रहता है इकॉनमी के इंटरेस्ट रेट के अकॉर्डिंग। अगला आर्टिकल है हमारा रिट और इनविट के रिगार्डिंग, जहां पर रिसेंटली नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने अपनी गाइडलाइंस या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को रिवाइज किया है, जिससे ये रिट और इनविट को इंक्लूड कर सके निफ्टी इंडाइसेस में। इससे बेनिफिट ये होगा कि जो स्मॉल इन्वेस्टर है अब वो इन्वेस्ट कर पाएंगे इन रिट और इनविट में। इसके अलावा ये हेल्प करेगी गवर्नमेंट की नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन में, जहां पे हम इनविट जैसे मैकेनिज्म्स को यूज करते हैं। अब बात की जाए रिट और इनविट की, तो इनविट की फुल फॉर्म है इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट। ये एक म्यूचुअल फंड है जहां पर आप डायरेक्टली इन्वेस्ट कर सकते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में, जैसे रोड और पावर ट्रांसमिशन में। उसके अलावा बात की जाए रिट की, रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट, जहां पर आप उन ऑफिसेज और मॉल में इन्वेस्ट कर सकते हैं जो इन्वेस्टमेंट लायक हों, और इन दोनों को ही सेबी रेगुलेट करता है। तो आज के आर्टिकल में इतना ही, धन्यवाद।